Gautam Gupta भारतीय टेलीविजन और फिल्म उद्योग में उभरता सितारा। Gautam Gupta एक प्रमुख भारतीय टेलीविजन अभिनेता और मॉडल हैं, जो स्क्रीन पर अपने सम्मोहक अभिनय और करिश्माई उपस्थिति के लिए जाने जाते हैं। मनोरंजन उद्योग में गहरी जड़ें जमा चुके गुप्ता ने अपनी प्रतिभा और समर्पण के माध्यम से अपने लिए एक जगह बनाई है। विभिन्न टेलीविजन शो और फिल्मों में उनकी उल्लेखनीय भूमिकाओं ने उन्हें एक वफादार प्रशंसक और आलोचनात्मक प्रशंसा दिलाई है। प्रारंभिक कैरियर और सफलता। फिल्म उद्योग से गहराई से जुड़े परिवार में जन्मे और पले बढ़े गुप्ता का कला के प्रति जुनून कम उम्र में ही जग गया। उनके पिता सुशील गुप्ता मनोरंजन के व्यवसाय में एक प्रमुख व्यक्ति, एक प्रसिद्ध पोस्ट प्रोडक्शन कंपनी के मालिक हैं। अपने पारिवारिक संबंधों के बावजूद गौतम ने अभिनय में अपनी असली पहचान तलाशने से पहले शुरू में विभिन्न रुचियों की खोज की। यह एक आकस्मिक क्षण था जब एक दोस्त ने उन्हें अभिनय कक्षा में हाथ आजमाने का सुझाव दिया। उन्हें नहीं पता था कि यह सिफारिश उनके भाग्य को आकार देगी। अवसर का लाभ उठाते हुए Gautam Gupta ने उत्साह के साथ अभिनय की दुनिया में कदम रखा और जल्द ही उन्हें इस कला में अपनी जन्मजात प्रतिभा का पता चला। एक नौसिखिया से एक अनुभवी अभिनेता तक की उनकी यात्रा कला के प्रति उनके अटूट दृढ़ संकल्प और जुनून को दर्शाती है। प्रमुखता में वृद्धि, उल्लेखनीय कार्य। मनोरंजन उद्योग में Gautam Gupta की उन्नति को टेलीविजन और फिल्म दोनों में उल्लेखनीय प्रदर्शन द्वारा चिह्नित किया गया है। लोकप्रिय टेलीविजन श्रृंखला मेरी आशिकी तुमसे ही में शर्मन मितेश पारेख के उनके किरदार को व्यापक प्रशंसा मिली और एक अभिनेता के रूप में उनकी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन हुआ। किरदार में उन्होंने जो गहराई और प्रामाणिकता लाई, उसने दर्शकों को उनका चहेता बना दिया और उन्हें देखने लायक एक होनहार प्रतिभा के रूप में स्थापित कर दिया। बालाजी टेलीफिल्म्स प्रोडक्शन कुछ तो है तेरे मेरे दरमियान में गौतम ने माधवन मैडी वेंकट के किरदार से दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया। स्टार प्लस पर प्रसारित होने वाले इस शो ने उन्हें अपनी अभिनय क्षमता दिखाने और उद्योग में अपनी स्थिति को और मजबूत करने के लिए एक और मंच प्रदान किया। विभिन्न भूमिकाओं को सहजता से निभाने की उनकी क्षमता एक अभिनेता के रूप में उनकी प्रतिभा और बहुमुखी प्रतिभा को रेखांकित करती है। छोटे पर्दे से परे Gautam Gupta ने सिनेमा की दुनिया में भी अपनी पहचान बनाई है।
2007 की फिल्म गो में अभय नरूला के रूप में उनकी भूमिका ने एक बहुमुखी अभिनेता के रूप में उनकी क्षमता को प्रदर्शित किया, जो विभिन्न माध्यमों में सहजता से परिवर्तन करने में सक्षम है। प्रत्येक परियोजना के साथ वह अपने शिल्प की सीमाओं को आगे बढ़ाना और कलात्मक अभिव्यक्ति के लिए नए रास्ते तलाशना जारी रखता है। व्यक्तिगत जीवन और उपलब्धियां। अपने व्यस्त कार्यक्रम के बावजूद Gautam Gupta को अपने निजी जीवन में सांत्वना और खुशी मिलती है। 2017 में उन्होंने प्यार और सहयोग के उत्सव में अपनी मेरी आशिकी की सहकलाकार स्मृति खन्ना के साथ शादी के बंधन में बंध गए। उनका मिलन ऑन स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन बने गहरे संबंधों का प्रमाण है और उनकी केमिस्ट्री प्रशंसकों को मंत्रमुग्ध करती रहती है। अप्रैल 2020 में दंपति ने दुनिया में अपनी खुशियों का स्वागत किया और माता-पिता बनने की खुशियों और चुनौतियों को शालीनता और उत्साह के साथ स्वीकार किया। उनकी बेटी के आगमन से उनके जीवन में एक नया अध्याय जुड़ गया, जो प्यार, हंसी और अनगिनत अनमोल क्षणों से भरा हुआ था। निष्कर्ष, आगे एक उज्जवल भविष्य। Gautam Gupta की साधारण शुरुआत से लेकर घर घर में मशहूर नाम बनने तक का सफर जुनून, दृढ़ता और प्रतिभा की शक्ति का उदाहरण है। प्रत्येक भूमिका के साथ वह दर्शकों को मंत्रमुग्ध करना और अपनी कला की सीमाओं को आगे बढ़ाना जारी रखते हैं। जैसे जैसे वह मनोरंजन उद्योग के लगातार विकसित हो रहे परिदृश्य को देखते हैं, एक बात निश्चित बनी रहती है, Gautam Gupta एक ताकत हैं और उनका सितारा आने वाले वर्षों तक चमकता रहेगा। संक्षेप में, भारतीय टेलीविजन और सिनेमा में Gautam Gupta के योगदान ने उद्योग पर एक अमिट छाप छोड़ी है और उनकी यात्रा हर जगह महत्वाकांक्षी अभिनेताओं के लिए प्रेरणा का काम करती है। अपनी जन्मजात प्रतिभा, समर्पण और अपनी कला के प्रति अटूट प्रतिबद्धता के साथ वह नई ऊंचाइयों को जीतने और मनोरंजन इतिहास के इतिहास में अपना नाम दर्ज कराने के लिए तैयार हैं।